और तस्वीरें सीधी राजघाट से, Narendra Modi पहुंच गए हैं राजघाट में। और जैसा कि हमने पहले भी आपको बताया था कि जब भी कोई खास तैयार कोई खास कार्यक्रम होता है उससे पहले जरूर प्रधानमंत्री Narendra Modi जाते हैं राजघाट में बापू को नमन करने। और आज एक बार फिर से तस्वीरें आपके सामने हैं। Narendra Modi प्रधानमंत्री देश के तीसरी बार बनने जा रहे हैं और उससे पहले राजघाट पहुंचे हैं बापू को नमन करने, महात्मा गांधी को श्रद्धांजलि देने। और आप वहां पर देखिए भजन चल रहे हैं और जो बापू के जो गीत हैं उनको गाया जा रहा है, एक बार उनको सुन लेते हैं।
बिल्कुल, और ये तस्वीरें हम दिखा रहे हैं राजघाट से। देश की कमान तीसरी बार संभालने जा रहे हैं Narendra Modi. शपथ ग्रहण समारोह भले ही शाम को है, लेकिन राजघाट पहुंच चुके हैं Narendra Modi बापू को नमन करने के लिए, और तमाम अन्य गणमान्य भी वहां मौजूद हैं। तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं सीधा राजघाट से। महात्मा गांधी को नमन करने के लिए पहुंचे हैं और ये तस्वीरें आपकी टेलीविजन स्क्रीन पर।
वहां जो लोग मौजूद हैं उनका हाथ जोड़कर अभिवादन भी स्वीकार कर रहे हैं प्रधानमंत्री Narendra Modi. और धीरे धीरे आगे बढ़ते हुए बापू को नमन करेंगे और उसके बाद वॉर मेमोरियल जाने की भी खबर है। प्रधानमंत्री उसके बाद वॉर मेमोरियल भी जा सकते हैं। शाम को शपथ ग्रहण समारोह है, लेकिन उससे पहले ये तस्वीरें काफी अहम हो जाती हैं जब तीसरी बार देश की कमान संभालेंगे प्रधानमंत्री Narendra Modi और उससे पहले बापू को नमन करने राजघाट पहुंचे हुए हैं। और वहां पर जो अमर ज्योति जल रही है उसी का उसी को नमन करते हुए, महात्मा गांधी को याद करते हुए, उनको श्रद्धांजलि देते हुए सीधी तस्वीरें राजघाट से हम आपको दिखा रहे हैं प्रधानमंत्री Narendra Modi की। और शपथ से पहले बापू को याद कर रहे हैं, बापू को नमन कर रहे हैं प्रधानमंत्री Narendra Modi.
बिल्कुल, और देखिए श्रद्धा सुमन अर्पित कर चुके हैं और हाथ जोड़कर नमन करते हुए नजर आ रहे हैं। महात्मा गांधी को श्रद्धांजलि दे रहे हैं पीएम Narendra Modi. राजघाट से सीधी तस्वीरें हम आपको इस वक्त दिखा रहे हैं। शपथ से पहले की तस्वीरें अपने में काफ़ी खास हैं, क्योंकि जैसे कि मनु आपने भी कहा, और अक्सर हम देखते हैं कोई भी खास कार्यक्रम होता है तो हमेशा प्रधानमंत्री Narendra Modi राजघाट पहुंचते हैं, बापू को नमन करते हैं। और आज भी जब शाम को वो देश के प्रधानमंत्री पद की तीसरी बार शपथ ले रहे होंगे तो वो अपने में ही एक अलग खास पल होगा। लेकिन उससे पहले ये सुबह की तस्वीरें जब राजघाट पहुंचे हैं Narendra Modi और बापू को नमन कर रहे हैं, श्रद्धा सुमन अर्पित कर चुके हैं।
बिल्कुल, शपथ लेने से पहले बापू के समाधि स्थल राजघाट पर पहुंचे हुए हैं, उसी की सीधी तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। और उसके बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के समाधि स्थल सदैव अटल भी जाएंगे और उसके बाद वॉर मेमोरियल जाने का भी कार्यक्रम है। और आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब शपथ लेंगे तो पंडित नेहरू के बासठ साल पुराने रिकॉर्ड की बराबरी कर लेंगे। बापू को नमन किया, उसके बाद एक बार फिर से सभी का अभिवादन स्वीकार किया जो लोग वहां पर मौजूद हैं। और अब आगे की ओर बढ़ते हुए पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के समाधि स्थल सदैव अटल पर जाने का भी कार्यक्रम है। सभी को हाथ हिलाकर अभिवादन भी कर रहे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। आपसे देख सकते हैं वहां भारी संख्या में लोग इस वक्त मौजूद हैं क्योंकि रविवार का दिन भी है और आज लोग खासतौर पर घूमने भी आते हैं राजघाट में। और इसी दौरान जैसे ही अचानक लोगों को पता चला है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वहां पर पहुंच रहे हैं तो लोगों का आप देखिए खासतौर पर महिलाओं में एक अलग क्रेज दिख रहा है। वहां पर सभी के हाथ में मोबाइल है और सभी अपने कैमरे में कैद करना चाहते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को। और सभी से हाथ हिलाकर प्रधानमंत्री ने उनका अभिवादन भी किया है। और अब आगे की ओर यहाँ से बढ़ते हुए और इसके अलावा क्या क्या इंतजाम है उसकी जानकारी भी हम आपको देख रहे हैं क्योंकि आज काफ़ी महत्वपूर्ण दिन है। आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पूर्व पीएम पंडित जवाहरलाल नेहरू के लगातार तीन बार प्रधानमंत्री बनने के बासठ साल पुराने रिकॉर्ड की बराबरी कर लेंगे। नेहरू लगातार तीन बार उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ सत्तावन, उन्नीस सौ बासठ में विजयी होकर प्रधानमंत्री बने थे। और हालांकि ये बात अलग है कि नेहरू की सरकार पूर्ण बहुमत की थी, लेकिन मोदी की तीसरी पारी गठबंधन की बुनियाद पर चलेगी, लेकिन एक रिकॉर्ड जरूर आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उसकी बराबरी कर लेंगे।
बिल्कुल, और जब तीसरी बार देश के प्रधानमंत्री बनने जा रहे हैं नरेंद्र मोदी, तो जैसे कि गठबंधन की सरकार की हम बात कर रहे हैं, तो सभी पार्टियों ने अपना समर्थन दिया है और एन डी ए के संसदीय दल के नेता चुने गए नरेंद्र मोदी सर्वसम्मति से। और अब राजघाट की ये तस्वीरें हम दिखा रहे थे, शाम को शपथ लेंगे देश के प्रधानमंत्री के रूप में तीसरी बार और फिर आगाज होगा मोदी थ्री पॉइंट ओ का।
तो बिल्कुल, और क्या क्या व्यवस्थाएं की गई हैं वो भी हम आपको ग्राफिक्स के जरिए बता रहे हैं। कौन कौन से वो संभावित नाम हैं जो आज शपथ ले सकते हैं उसकी जानकारी भी हम ग्राफिक्स के जरिए बता रहे हैं। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शपथ ग्रहण समारोह से पहले बापू को नमन किया है और एन डी ए के नेता चुने गए हैं, उनकी जो अलग अलग जानकारी अलग अलग तस्वीरों के जरिए हम आपको बताते हैं। आडवाणी से मुलाकात, डॉक्टर जोशी का आशीर्वाद, पूर्व राष्ट्रपति से भी मिले हैं और सरकार बनाने का दावा पेश किया है। आज मोदी की शपथ थ्री पॉइंट ओ, एन डी ए के नेता चुने गए। पहले अलग सारा जो प्रोसेस है वो हम आपको छह तस्वीरों में दिखा रहे हैं। जब एन डी ए के नेता चुने गए, सभी का हाथ जोड़कर अभिवादन स्वीकार किया और सभी ने खड़े होकर एक सुर में कहा मोदी मोदी। उसके बाद आडवाणी से मुलाकात की, डॉक्टर जोशी का भी आशीर्वाद लिया, जो बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है सरकार और संगठन में समन्वय बिठाने के लिए। पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर रामनाथ कोविंद से भी मुलाकात की उनके परिवार के साथ और सरकार बनाने का दावा उसके बाद पेश किया। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के पास पहुंचे और आज मोदी की शपथ ग्रहण समारोह आज होने जा रहा है और आज से शुरू हो जाएगा मोदी सरकार का थ्री पॉइंट ओ कार्यकाल।
बिल्कुल, और ये छहों तस्वीरें काफी खास हैं क्योंकि सभी का अभिवादन स्वीकार किया, सभी का आभार व्यक्त किया और उससे उसके बाद आशीर्वाद लेने जब पहुंचे थे, ये तस्वीरें बेहद खास हो जाती हैं। फिर सरकार बनाने का दावा किया और आज शाम सवा सात बजे मोदी थ्री पॉइंट ओ का आगाज हो जाएगा शपथ ग्रहण करते ही। तो देखिए, लगातार हम आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं। शाम सात बजकर पंद्रह मिनट पर नरेंद्र मोदी देश के प्रधानमंत्री के रूप में तीसरी बार शपथ ले लेंगे और फिर मोदी थ्री पॉइंट ओ का आगाज होगा।